Hello friends, welcome to SYA Academy. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे the making of nationalism in Europe. तो नेशनलिज्म का जैसे जन्म हुआ और वो आज जो हमें दिखता है उसकी शुरुआत इसी टाइम पीरियड में हुई थी। ये class 10th ncert है, उसका फर्स्ट चैप्टर है history का। स्टार्ट करते हैं दोस्तों discussion. What we know today as Germany, Italy and Switzerland were divided into kingdoms, duchies, cantons, whose rulers had their autonomous territories. तो आज आपको यूरोप का मैप खोल के देखो तो जर्मनी, इटली वगैरह दिखते हैं, पर पहले ये कंट्रीज नहीं थे, स्मॉल स्मॉल पार्ट्स थे, किंगडम्स थे, अलग-अलग रूलर्स उन्हें रूल करते थे। Eastern and Central Europe were under autocratic monarchies within the territories of which lived diverse people. तो जैसे ये टेरिटरी है ऐसे आप डिवाइड कर लो, लेट से ये आपको दिख रहा है कि आठ पार्ट्स में डिवाइडेड है, तो आठ डिफरेंट डिफरेंट रूलर्स रूल कर रहे होते थे काफ़ी बार। तो ये एक सिचुएशन होती थी। सेकंड सिचुएशन जो होती थी वो ये आ, ये एक रूलर है और अलग-अलग लोग रह रहे हैं, मीन्स जर्मन भी रह रहे हैं, स्लैव्स भी रह रहे हैं, है ना। ये सब अलग-अलग इस लैंग्वेज स्पीकिंग लोग एक ही टेरिटरी में एक ही किंग के अंदर रह रहे हैं। ये सब वहाँ पे सिचुएशन थी। यूजुअली जो किंग्स थे वो ऑटोक्रेटिक थे, मीन्स वो अपनी चलाते थे, कोई डेमोक्रेसी वगैरह थी नहीं। कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स देख लेते हैं दोस्तों जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 1797 में नेपोलियन ने इटली को इन्वेट करा था और नेपोलियन की जो युद्ध थे यहाँ से शुरू हुए थे और उन्होंने अपना को ऑलरेडी फ्रांस का राजा घोषित कर दिया था। 1814 1815 में जाके नेपोलियन का अंत हुआ, इसी के आसपास उनकी डेथ हो जाएगी। और 1815 में वियना पीस सेटलमेंट हुई थी जो अभी हम देखेंगे। 1821 में ग्रीक का स्ट्रगल हुआ था और वहाँ पे इंडिपेंडेंस स्टार्ट हुई थी। 1848 में काफ़ी बड़ा साल कहा जाता है जहाँ पे काफ़ी सारे रिवॉल्यूशन हुए थे यूरोप में अगेंस्ट दी कंजर्वेटिज्म, जिसमें artisans, industrial workers, peasant revolt against economic hardships. Economic situation ज़्यादा अच्छी नहीं थी। और एक बार दोस्तों आपको अगर फ्रीडम की आदत लग जाए तो आपको कब्जे में नहीं रखा जा सकता। नेपोलियन ने और फ्रेंच रेवोल्यूशन ने सब लोगों को यूरोप में फ्रीडम की आदत दे दी थी। मिडिल क्लासेस डिमांडेड कॉन्स्टिट्यूशन की कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट होना चाहिए। रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट मतलब हम उनको वोट दें, वैसे वो इलेक्ट हो। इटालियंस, जर्मन्स, मैग्रियर्स, पोल्स, चेक्स सब बोल रहे थे हमें अपना नेशन बनाना है। 1859 से लेके 1870 में एक सीरीज ऑफ प्रोसेस चली जिससे यूनिफिकेशन ऑफ इटली 1870 में हुआ। उसी के आसपास यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी हुआ। यूनिफिकेशन वर्ड है दोस्तों कि अलग-अलग टेरिटरीज मिलके इटली बनी, अलग-अलग टेरिटरीज मिलके जर्मनी बनी।
फिर 1905 में स्लैव नेशनलिज्म जो है बहुत तेज़ी से बढ़ा और हैब्सबर्ग और ऑटोमन एम्पायर्स काफ़ी ट्रबल में आए इसकी वजह से। स्लैव नेशनलिज्म जो है बहुत ही घातक था और इसको प्राइम रीज़न भी कहा जाता है कि वर्ल्ड वॉर वन जो है स्लैव नेशनलिज्म की वजह से हुई। स्टार्ट करते हैं दोस्तों 2.1 the aristocracy and the new middle class. Aristocrats काफ़ी ज़्यादा थे इस टाइम में। Socially and politically a landed aristocracy was the dominant class on the continent. तो यूरोप में जिनके पास लैंड होता था, बड़े-बड़े इनके पास लैंड होते थे और ये सोशली पॉलिटिकली काफ़ी ऊपर थे। इनके पास वोटिंग राइट्स थे, यही आग-, यही किंग्स बनते थे, यही छोटे-छोटे रूलर्स बनते थे और अगर वो कुछ भी नहीं तो स्मॉल स्मॉल टेरिटरीज के राजा, है ना। और, अ, ये पॉलिटिकली भी स्ट्रांग थे, सोशली भी स्ट्रांग थे, ठीक है। लेकिन आपको थोड़ा-थोड़ा देखने लगेगा इकोनॉमिकली ये वीक होते जाएँगे जब, जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आएगा और उसकी वजह से काफ़ी नई मिडिल क्लास निकल के आएगी। साथ-साथ एक और चीज़ याद रखिए, जिनके पास लैंड था उनकी पॉपुलेशन बहुत कम थी, ठीक है, पॉपुलेशन में काफ़ी कम थी। फिर मेजोरिटी जो पॉपुलेशन थी वो क्या करती थी, वो पिजेंट्री थी, किसान थे, ठीक है, उसमें वो लगे रहते थे, लेकिन वो ना तो सोशली ऊपर थे ना पॉलिटी ऊपर थे। In western and parts of Central Europe, the growth of industrial production and trade meant the growth of towns and the emergence of commercial classes whose existence was based on production for the market. Industrial revolution शुरू हुआ, सबसे पहले इंग्लैंड में हुआ 18वीं सदी में, उसके बाद पूरे यूरोप में ही फैल गया वो, फ्रांस, इटली, जर्मनी, रशिया। उसकी वजह से न्यू मिडिल क्लास निकल के आई जिसके पास पैसा था, और इसके साथ साथ टाउन्स और कमर्शियल क्लासेस बनने लगी। तो बड़े-बड़े से, अ, टाउन्स, मैनचेस्टर, लंदन, ये सब वगैरह स्टार्ट हुए, पेरिस, इनमें काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्शन होती थी और लोगों के पास पैसा था। बात ये थी कि, अ, इन्होंने अपने बिजनेसेस खोले, बिजनेस खोले, बिजनेस में तो बिजनेसमैन होता है, उसके साथ साथ वर्किंग क्लास भी होती है। इनके हाथ में काफ़ी ज़्यादा पैसा आ गया, लेकिन एक चीज़ आपको जो समझनी होगी वो इनके पास सोशल एंड पॉलिटिकल राइट्स नहीं थे, इनके पास फ्रीडम नहीं थी। अब आप बोलोगे फ्रीडम की क्या ज़रूरत है, वो आपको अभी अभी क्लियर होता जाएगा। In its wake new social groups came into being, a working class population and middle class made up of industrialist, businessman and professional. काफ़ी लोगों को क्लियर नहीं होता मिडिल क्लास का आखिर मतलब क्या है। मिडिल क्लास का मतलब पीजेंट्स नहीं है, मिडिल क्लास का मतलब लैंडेड, लैंडेड एरिस्टोक्रेसी नहीं है, इसका मतलब है इंडस्ट्रियलिस्ट, बिजनेसमैन एंड प्रोफेशनल्स। क्योंकि आप काफ़ी चीज़ें ना आज से रिलेट करते हो पास्ट में। आज तो ये सब लोग अमीर हैं, लेकिन <laughs> अमीर बनने का जो इनका सिलसिला है वो इसी टाइम में शुरू हुआ 18वीं 19वीं सदी में। It was among the educated liberal middle class that ideas of national unity following the abolition of aristocracy privileges gained popularity. तो ये जो एजुकेटेड, अ, मिडिल क्लास थी, ये पढ़े लिखे थे, इनके पास पैसा भी आ गया था। बोलते हैं हम सोशली और पॉलिटिकली पीछे क्यों रहे, इन्होंने ऐसे ऐसे रूल्स बना रखे हैं कि हम सही से कमा नहीं पाते, हमारे पास राइट्स नहीं है, हम अपनी गवर्नमेंट इलेक्ट नहीं कर पाते। ठीक है, तो उसके लिए अभी आपको देखिएगा ये वर्क करेंगे हर देश में। What did the liberal nationalism stands for? तो लिबर्टी एक वर्ड है दोस्तों जो काफ़ी ज़्यादा स्प्रेड हुआ। यहाँ पे हम एक चीज़ देख लेते हैं, suffrage, uniform adult suffrage Bharat में भी है, इसका मतलब है right to vote. Uniform adult suffrage का मतलब ये होता है कि जो भी अडल्ट है उनके पास वोटिंग का राइट है। अब अडल्ट कौन है? एज पर India अडल्ट वो है जो 18 साल से बड़ा है। चलिए स्टार्ट करते हैं। लिबरलिज्म का मतलब तो वैसे फ्री होता है, लेकिन अब यहाँ पे थोड़ा सा हम डिटेल में पढ़ेंगे। For the new middle classes liberalism stood for freedom for the individual and equality of all before the law. Law के बाहर सब बराबर होने चाहिए। पहले तो दोस्तों ऐसा चलता था कि चर्च में जाके आप अपनी अर्जी डाल दीजिए कि मुझे माफ़ कर दो और पैसा ज- जमा कर दो, आपकी जो सज़ा है वो माफ़ हो जाती थी। पहले तो ऐसे चलता था दोस्तों, हाँ जी ऐसे सच में। तो जिसके पास पैसा था तो वो अपनी सज़ा ख़त्म कर देता था। बड़ी फनी बातें लगती हैं आज सुन के, लेकिन हाँ जी ऐसा ही चलता था पहले। आ, तो लिबर्टी में लोग ये कहते हैं मिडिल क्लासेस कि लॉ के सामने सब बराबर होने चाहिए। अगर मैं कुछ, अ, मैं कुछ जुर्म करूँ या कोई अमीर आदमी करे, लैंडेड एरिस्टोक्रेसी करे, पीजेंट करे या कोई भी करे, सजा सबको बराबर होनी चाहिए। ठीक है। Politically it emphasize the concept of government by consent. तो जो सरकार होगी वो किसी एक बंदे के हिसाब से या किसी एक फैमिली के हिसाब से नहीं चलेगी, वो इलेक्टेड होनी चाहिए, वो रिप्रेजेंटेटिव होनी चाहिए, डेमोक्रेटिक होनी चाहिए और हमारे लिए काम करे। Since the French Revolution, liberalism had stood for the end of aristocracy, autocracy and clerical privileges, a constitution and representative government through parliament. French Revolution ने आइडियाज जो थे पूरे यूरोप में स्प्रेड कर दिए थे कि ऑटोक्रेसी और ये जो प्रिविलेजेस मिली हुई हैं लोगों को, ये पूरी तरीके से खत्म होनी चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन और रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट आनी चाहिए। Nineteen century liberals also stress the inviolability of private property. वो कहते थे प्राइवेट प्रॉपर्टी का भी अधिकार होना चाहिए, ये नहीं कि सरकार की प्रॉपर्टी है, ये नहीं कि ये सिर्फ अमीर लोगों की प्रॉपर्टी है। पीजेंट काम करे जा रहे हैं, काम करे जा रहे हैं एक जगह पे, लेकिन उनकी वो प्रॉपर्टी देते ही नहीं, उसकी प्रॉपर्टी जो है वो बड़े-बड़े लोग मैनर्स बोलते थे उनको लेके बैठे हुए मैनर्स, अर्ल्स। मैं यहाँ पे डिटेल में नहीं जाऊँगा, लेकिन कुछ कुछ मैं वर्ड, जैसे ज़मींदारी भारत में था तो ज़मींदारी सिस्टम वहाँ पे नहीं था। लैंडेड एरिस्टोक्रेसी वर्ड लिख के आ जाना अगर वर्ड एग्जाम में आपको याद नहीं आ रहे, ठीक है। Yet equality before the law did not necessarily stand for uniform suffrage. तो इक्वालिटी बिफोर लॉ का मतलब हम ये नहीं होता कि यूनिफॉर्म सफरेज की सबके पास वोटिंग राइट आ जाएँगे। You will recall that in revolutionary France, which marked the first political experiment in liberal democracy, the right to vote and to get elected was granted exclusively to property owning man. देखिए दुनिया में ना चेंजेस धीरे धीरे हुए। सबसे पहले वोटिंग राइट जो है वो उसके पास आए जिसके पास प्रॉपर्टी थी। तो फ्रेंच रेवोल्यूशन में फ्रांस में भी यही हुआ कि लिबरल डेमोक्रेसी में सिर्फ वोटिंग अधिकार उनके पास होंगे जिनके पास प्रॉपर्टी है। सेम चीज़ दोस्तों इंग्लैंड में होगी। उसके बाद धीरे धीरे चीज़ें हुई, और प्रॉपर्टी मतलब मैन भी होना चाहिए, मैं वुमेन को तो पूरा इग्नोर कर दिया। सबसे पहले आपके पास प्रॉपर्टी होनी चाहिए, पी प्रॉपर्टी लिख दे रहा हूँ। सेकंड है कि फिर मिडिल क्लास के पास वोटिंग राइट है, फिर जो है वर्किंग क्लास के पास वोटिंग राइट आएंगे। मिडिल क्लास का मतलब वर्कर्स नहीं होते, है ना, वर्कर्स नहीं है, इंडस्ट्रियलिस्ट, बिजनेसमैन, प्रोफेशनल। उसके बाद आपको देखिएगा कि जिनके पास प्रॉपर्टी नहीं है उनके पास पूरे राइट आ गए। फिर आपको दिखेगा कि वुमेन के पास राइट आएंगे 20वीं सदी में जाके। ऐसे सिचुएशन आपको हर कंट्री में देखेगी। भारत एक ऐसा कंट्री है जो 1947 में आज़ाद हुआ, और जब आज़ाद हुआ तो ये सब चीज़ें पहले ही हो चुकी थी वैसे तो, और सब लोगों को वोटिंग राइट दिए गए। लेकिन आपको अगर भारत को क्रेडिट देना हो तो कह सकते हो आप कि पहले दिन ही सब लोगों को वोटिंग राइट दे दी, बहुत बड़ी बात है। वुमेन हो, मैन हो, कुछ भी हो, प्रॉपर्टी हो या ना हो। In the economic sphere, liberalism stood for the freedom of markets and the abolition of state-imposed restrictions on the movement of goods and capital. दोस्तों लिबरलिज्म की जब भी बात होती है तो लोग पॉलिटिकल टर्म्स में बोलते रहते हैं कि सबकी इक्वालिटी होनी चाहिए, वोटिंग राइट होनी चाहिए, ये वो, है ना, लॉ के सामने सब बराबर होने चाहिए। लेकिन लोग ये भूल जाते हैं कि लिबरलिज्म का मतलब ये भी है कि इकोनॉमिक फ्रीडम। ये नहीं होना चाहिए कि मैं दिल्ली से लेके मुंबई तक कुछ अगर भेज रहा हूँ तो जिस जिस स्टेट से मैंने पास करा सब स्टेट अपनी अपनी कस्टम ड्यूटी लगाते रहे, सब सब स्टेट अपना टैक्स लगाते रहे, ऐसे कैसे चलेगा? तो फ्रीडम ऑफ मार्केट्स होना चाहिए, स्टेट इम्पोज रिस्ट्रिक्शन नहीं होना चाहिए कि हाँ जी हम तो इस चीज़ को लेंगे ही नहीं, है ना। ये चीज़ें, ये लिबरलिज्म का पार्ट है। तो लोग बोलते थे हम तो सेम तरीके के लोग हैं, हम भी जर्मन स्पीकिंग है, वो भी जर्मन स्पीकिंग है, लेकिन ये कि हमसे टैक्स ले लेते हो, 10 टैक्स लगते हैं। Napoleon's administrative measures had created out of countless small principalities a confederation of 39 states. तो ये जर्मन में, जर्मन की जो nationalism है उसका बिगिनर नेपोलियन को ही बोला जाता है आज भी। दो नेपोलियन एक फ्रेंच बंदे थे, लेकिन उन्होंने क्या करा कि जर्मन जो स्टेट बहुत सारी प्रिंसिपैलिटीज 300 से ज़्यादा में डिवाइडेड था, 300 से ज़्यादा स्टेट्स कह लो आप, ठीक है, इसमें डिवाइडेड था। नेपोलियन ने उसे बोला कि ये इतनी सारी नहीं रहेंगी, सिर्फ 39 रहेंगी। ये नेपोलियन करके गए, इससे काफ़ी ज़्यादा टैक्स रिमूव हो गए। वो अपनी करेंसी लाए, अपने वेट्स एंड मेजर्स लाए, है ना। तो नेपोलियन को बोला भी जाता है दोस्तों, वैसे ये, ये क्वेश्चन थोड़ा, अ, हाई लेवल का क्वेश्चन है, मे बी मास्टर्स का या, या यूपीएससी का, कि नेपोलियन को फर्स्ट बोला जाता है, पहला बंदा जिसने जर्मन nationalism को आग लगाई, मतलब वो कहते हैं ना फायर इग्नाइट करा। A merchant traveling in 1833 from Hamburg to Numer to Nuremberg to sell his good would have had to pass through 11 custom barriers and pay a custom duty of about 5% at each of one of them. तो ये प्रॉब्लम्स दोस्तों बताई जा रही हैं कि इतने सारे कस्टम ड्यूटी देनी पड़ रही है, हर जगह पाँच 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 परसेंट आपको वो देना पड़ रहा है टैक्स। तो 100 रुपये का सामान जो है वो फाइनली इतना महंगा 200 रुपये का बिकता था डबल प्राइस में। तो सीरियस लॉस था, कस्टमर का भी लॉस है।
जो बंदा काम कर रहा है मर्चेंट, उसका भी लॉस है। फ़ायदा किसका है? ये जो छोटी-छोटी सरकारें बैठी हुई हैं इनका। तो लोग बोलते थे ये सब चीज़ें रिमूव करो, कोई टैक्स नहीं होना चाहिए, और टैक्स अगर हो तो सिंगल टैक्स लगाओ बस, ठीक है जी, पाँच परसेंट की जगह नहीं पंद्रह परसेंट लगा लो, एक सौ पंद्रह में सेल कर दो, लोग ये कहते थे। ठीक है, ये, ये लिब-, इकोनॉमिक लिबरलिज्म है दोस्तों। तो ये जो यहीं पे ये समझाया हुआ है कि इतने सारे टैक्स लग रहे हैं, ये लग रहे हैं, वो लग रहे हैं, अलग-अलग तरीके से मेजरमेंट होता है, इतने कॉम्प्लेक्स रूल्स थे कि लोग अपना बिजनेस ही स्टार्ट नहीं कर पाते थे। तो ये जो बिजनेसमैन थे ये बहुत नाराज़ रहते थे। Such conditions were viewed as obstacles to economic exchange and growth by the new commercial classes who argued for the creation of a unified economic territory allowing the unhindered movement of goods, people and capital. तो वो बेसिकली इसकी डिमांड कर रहे थे, यूनिफाइड इकोनॉमिक टेरिटरी की, ये बनना चाहिए। और लोगों को ये भी समझ में आ रहा था यूनिफाइड इकोनॉमिक टेरिटरी तभी बन सकती है जब हमारा कंट्री आज़ाद होगा, जब हम नेशन स्टेट बनेंगे। ये छोटी-छोटी प्रिंसिपैलिटी से कुछ नहीं होने वाला। इसीलिए ये बिजनेस प्रोफेशनल्स वगैरह खूब पैसा देंगे, है ना, खूब पैसा देंगे जो लोग जर्मन स्टेट को बनाना चाहेंगे, इटली स्टेट को बनाना चाहेंगे। हम आगे चल के देखेंगे, इन चीज़ों को आप याद रखेंगे। इन 1834 अ कस्टम यूनियन और ज़ॉलवेरिन, इसको नोट में लिख लो, ज़ॉलवेरिन अच्छे से, और सौ बार लिखना, स्पेलिंग बिल्कुल सही होना चाहिए, was formed at the initiative of Prussia and joined by the most German states. तो जर्मन में सबसे बड़ी जो प्रिंसिपैलिटी या सबसे बड़ी जो स्टेट थी वो प्रशिया थी। यही लीड करेगा, अ, जर्मन यूनिफिकेशन को, इसी के चांसलर होंगे बिस्मार्क, ठीक है। ज़ॉलवेरिन एक स्टार्ट हुआ जिसमें, जिसमें, अ, ये कस्टम यूनियन बनाया गया, मतलब ड्यूटीज़ कम की गई। कस्टम कस्टम यूनियन तो शायद आपने इकोनॉमिक्स में ही पढ़ा होगा कि ये जो इतनी सारी ड्यूटी अलग-अलग लग रही है इनको हटाओ, सिंगल ड्यूटी लगाओ। The union abolished tariff barriers and reduced the number of currencies from over thirty to two. तो करेंसी कम की गई, टैरिफ बैरियर कम किए गए। The creation of network of railways further stimulated mobility, harnessing economic interest to national unification. तो रेलवेज वगैरह बने, इकोनॉमी ओपन हो गई सिंपल टर्म्स में। यहाँ पे एक चीज़ लिखे हुई, लिखी हुई है, the aim of Zollverein is to bind the Germans economically into a nation. तो ज़ॉल, ये क्वेश्चन भी आ जाता है, ज़ॉलवेरिन ने कैसे इकोनॉमिक नेशन बनाया जर्मनी को, ऐसे बनाया है क्योंकि उसने लोगों को क्लोज ला दिया। एग्जाम्पल ले लो, आप लेट से मुंबई में रहते हो, मैं दिल्ली में रहता हूँ। अगर हम इकोनॉमिकली काफ़ी एक्सचेंज कर रहे हैं तो हमारा कनेक्शन काफ़ी स्ट्रांग हो जाता है। इसलिए इकोनॉमिक एक्सचेंज बहुत ज़रूरी होता है। भारत पाकिस्तान में अगर इकोनॉमिक एक्सचेंज बढ़ जाए तो सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। अब पॉलिटिशियंस ऐसा चाहते ही नहीं है, ठीक है, अदरवाइज तो, अ, अदरवाइज तो कुछ रहेगा ही नहीं है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, उस, उस टॉपिक को ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे। कंजर्वेटिज्म, कंजर्वेटिज्म का मतलब क्या होता है? A political philosophy that stressed the importance of tradition, established institutions and customs and preferred gradual development to quick change. जैसे ओल्ड लोग होते हैं ना, उनको कंजर्वेटिव बोला जाता है कि वो चेंजेस जो हैं स्लो स्लो चाहते हैं, चाहते हैं लेकिन स्लो स्लो, और काफ़ी तो चाहते ही नहीं है कि हाँ जी हमारा कल्चर रहे, हमारा, हमारा जैसी चीज़ें चलती आ रही हैं वैसी करें, कुछ कुछ जल्दी चेंजेस ना करें। रेवोल्यूशनरीज कंजर्वेटिव के ऑपोजिट होते हैं, जो बोलते हैं सडन चेंज चाहिए हमें, सडन चेंज, ठीक है, धीरे धीरे चेंज नहीं चलेगा, हमारा वैसे ही पेशेंस टॉलरेट, हमारा वैसे ही पेशेंस लेवल हाईएस्ट हो गया है, हमारा पेशेंस और टेस्ट ना करो। A new conservatism after 1815, 1815 में काफ़ी ज़्यादा कंजर्वेटिज्म आया था यूरोप में, देखते हैं क्या था। Following the defeat of Napoleon in 1815, European governments were driven by a spirit of conservatism. वो बोलते थे बहुत रेवोल्यूशन कर दिया ये नेपोलियन ने, फ्रेंच रेवोल्यूशन ने, थोड़ा सा कंजर्वेटिज्म चलाओ। Conservatives believed that established and traditional institutions of state and society like the monarchy, church, social hierarchies, property and family should be preserved. बोलते थे ये सब हमें प्रिजर्व करना होगा, अपना चर्च, अपनी सोशल हायरार्की जैसे चलता आ रहा है, ठीक है, प्रॉपर्टी जैसी जिसकी है वैसी चले, मोनार्की बिल्कुल सही है यूरोप के लिए, इससे शांति रहेगी। ये डेमोक्रेसी वगैरह जो आइडियाज़ हैं इनको दबाओ, कोई डेमोक्रेसी की बात करेगा, फ्रीडम ऑफ प्रेस की बात करेगा तो उसको पकड़ के आ, मतलब एग्जीक्यूट कर दो। They realized from the changes initiated by Napoleon that modernization could in fact strengthen traditional institutions like the monarchy. पर ये भी आप समझना होगा दोस्तों कि ये जो नए कंजर्वेटिव आए थे इनमें भी नेपोलियन का नशा तो चढ़ गया था, है ना। वो बोलते थे कि ये जो नेपोलियन काम करके गया है इसने हमें बढ़िया बढ़िया आइडियाज़ दे दिए हैं, तो सारी चीज़ें हम पुरानी जैसी नहीं करेंगे, हम न्यू न्यू कंजर्वेटिव आइडियाज़, हम न्यू न्यू जो आइडियाज़ हैं वो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे रहेंगे। जैसे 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 मॉडर्न आर्मी रखना, जैसे इफेक्टिव ब्यूरोक्रेसी रखना, इकोनॉमी को डायनेमिक बनाना और अपनी फ्यूडलिज्म को पूरी तरीके से अबॉलिश करना। फ्यूडलिज्म मतलब कि लैंड से कुछ लोग एसोसिएटेड है, वो चीज़ बिल्कुल भी सही नहीं थी। मतलब ये एक ये एक लैंड हो गया, यहाँ पे सौ लोग काम कर रहे हैं, इनको सबको फ्यूडल बोला जाता था। और एक लैंडेड लॉ, लैंडेड एरिस्टोक्रेसी होती थी जो इसका रूलर होता था। ये लोग हमेशा इस पे काम करते थे, काफ़ी बार इन्हें पैसे मिलते थे, काफ़ी बार इन्हें पैसे नहीं मिलते थे। तो ये बोलते थे ये ये इसमें नुकसान क्या है दोस्तों, ये जो लोग हैं ना जनरेशन टू जनरेशन एक लैंड से एसोसिएटेड है, ना इनके पास वोटिंग राइट है, ना पॉलिटिकल राइट है, ना इकोनॉमिक राइट है, और ये लैंडेड एरिस्टोक्रेसी मज़े कर रहा है, पूरे पैसे कमा रहा है, है ना। तो ये स्टेट के लिए ठीक नहीं होता था, इससे प्रोडक्शन भी कम होता था। और ये जो लोग थे ना इनके पास सोशल राइट्स हैं, और ये लोग जो हैं मेहनत करके भी काम नहीं करेगा, है ना, खुद का लैंड है नहीं। बोला गया इस फ्यूडलिज्म को पूरी तरीके से अबॉलिश करना पड़ेगा। सर्वडम फ्यूडलिज्म इसी को कहा जाता है। तो बोलते थे कि ये सब जो है जो कंजर्वेटिव मोनार्क्स थे ना, वो भी कहते थे कि हाँ जी काफ़ी चीज़ें हम पुरानी रखेंगे, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें जो नेपोलियन करके गया है वो हम अडॉप्ट करेंगे, जो यहाँ पे मेंशन्ड है। Dynamic economy, modern army, effective bureaucracy. In 1815, representatives of the European powers, Britain, Russia, Prussia, Austria, रट लो इनको, आसान है वैसे याद रखना, यही मेन स्टेट्स थी। ब्रिटेन याद ही होना चाहिए आपको, रशिया ये भी याद होना चाहिए, दो तो हमेशा ही रहते हैं, प्रशिया और ऑस्ट्रिया भी थे, ठीक है।
इन चारों ने मिलकर नेपोलियन को हराया था, इसलिए ये सब, इसलिए ये सब वियना में मिले थे। Who had collectively defeated Napoleon met at Vienna to draw up a settlement for Europe. इन्होंने यूरोप का मैप बनाया, इन्होंने बोला यूरोप कैसे चलेगा 1815 के बाद, अब ये बताएँगे। The Congress was hosted by Austrian chancellor Duke Metternich. इनका नाम अपने दिल में बसा, बसा लो, काफ़ी पॉपुलर शायद ये नहीं है, लोगों को याद नहीं होते, बट बहुत ही इंपॉर्टेंट रूलर थे इस टाइम के मेटरनिच। काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं इन पे। तो ट्रीटी ऑफ वियना में जो डेलीगेट्स मिले उन्होंने कुछ चेंजेस करे, वो अभी हम पढ़ते हैं। Drew up the treaty of Vienna of 1815 with the objective of undoing most of the changes that had come about in Europe during the Napoleon war. इन्होंने बोला जो भी नेपोलियन चेंजेस करके गए हैं हम उनके चेंजेस को पूरा अनडन करेंगे। लेकिन आपको यहाँ पे दिखेगा, जैसे हम आपको ऑलरेडी समझा चुके हैं कि सब कुछ अनडन नहीं कर सकते आप, एक बार जब चेंजेस हो गए तो सब कुछ अनडन नहीं होगा, लेकिन काफ़ी कुछ ये करके जाएँगे। जैसे बोर्बन डायनेस्टी जो थी which had been deposed during the French Revolution, तो फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद ये बोर्बोन डायनेस्टी को ना भगा दिया था नेपोलियन ने। उससे पहले भी फ्रेंच के जो क्रांतिकारी थे उन्होंने भगा दिया था। तो उन्होंने बोला ये बोर्बोन डायनेस्टी को फिर से बैठाओ फ्रांस में। Was restored to power and France lost the territories it has annexed during Napoleon time. तो फ्रांस काफ़ी बड़ा हो गया था, काफ़ी स्ट्रांग हो गया था during the time of Napoleon. उसका मैप अगर आप देखोगे तो काफ़ी बड़ा, बड़ा हो गया था। तो काफ़ी सारी टेरिटरीज उनसे वापस ले ली गई और वो टेरिटरीज डिफरेंट डिफरेंट जगह बांट दी गई। फ्रांस को जो है वो छोटा कर दिया गया, उसके आसपास भी जो कंट्रीज थे उनको भी केयरफुली बनाया गया कि हम फ्रांस को चेक एंड बैलेंस करके रखेंगे कि आगे ये एक्सपेंड ना हो, है ना, क्योंकि नेपोलियन और उनके जो सब्सिक्वेंट रूलर्स थे उनका डर था इस टाइम में बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये नेपोलियन जो है एक स्ट्रॉन्ग लीडर थे, है ना, मोटिवेट करके गए थे पूरे फ्रांस को। तो फ्रांस को चेक एंड बैलेंस में रखना चाहते थे और यहाँ पे बॉर्बन डायनेस्टी रूल करेगी। और ये बोला गया कि काफ़ी सारे जो बाउंड्रीज हैं और टेरिटरीज हैं नेपोलियन ने जो एनेक्स करी थी वो वापस दे दी जाएँगी। तो वापस किसे किसे दी गई, ये यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें आपको याद रखनी होंगी। मेरा सजेशन ये है कि आप सारे याद करने की कोशिश करो, अगर आप यूपीएससी स्टूडेंट हो तो सब याद करना। Thus the kingdom of Netherlands which included Belgium was set up in the north. तो किंगडम ऑफ नीदरलैंड्स बना जिसमें बेल्जियम भी दे दिया गया। जेनेवा जो है वो पिडमोंट को दिया गया इन द साउथ। ये जेनेवा पिडमोंट दोनों के दोनों इटली के पार्ट बनेंगे आगे जाके, याद रखेंगे आप, ठीक है। Prussia was given important new territories on its western frontiers. तो प्रशिया को काफ़ी स्ट्रॉन्ग कर दिया गया। ये पॉइंट इसलिए इंपॉर्टेंट है बताना दोस्तों कि प्रशिया ही लीड करेगा जर्मनी को यूनिफिकेशन। तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि 1815 में प्रशिया को स्ट्रॉन्ग करा गया है। While Austria was given control of northern Italy. Austria को नदर्न इटली दिया गया। अभी याद रखो इटली करके कोई कंट्री नहीं है, ऑस्ट्रिया करके कंट्री है, प्रशिया करके कंट्री है, ठीक है। But the German Confederation of 39 states that had been set up by Napoleon was left untouched. मैंने आपको पहले ही बताया था कि जन-, जर-, जर्मन कन्फेडरेशन बना दी थी अ, अ, नेपोलियन ने। कन्फेडरेशन का मतलब ये होता है कि जैसे यूएसए उसको कन्फेडरेशन बोलते हैं कि स्मॉल स्मॉल स्टेट्स को मिलके बनाए, जहाँ स्टेट्स अपने हिसाब से चलती है, सेंटर वीक है, सेंटर वीक है, स्टेट्स स्ट्रांग है। यहाँ तो आपको दिखेगा कि वो सेंटर है ही नहीं, ठीक है। In the east Russia was given Poland, was Prussia, Prussia को सैक्सोनी दे दिया जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे जर्मन इस, अ, वो प्रशिया स्ट्रांग हो गया और जर्मन के 39 स्टेट जो हैं उसे बनाया रखा गया है। दोस्तों पहले 300 से ज़्यादा स्टेट्स थी। जब ये 1815 की ट्रीटी हो रही थी तो लोगों को पता ही नहीं था कि, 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 अ, कि कौन सी वो 300 स्टेट्स थी, कुछ रिकॉर्ड्स तो मेंटेन नहीं किए जाते थे। तो बात यह है समझाने की कि नेपोलियन ने इन 300 स्टेट्स को थर्टीन, 300 से ज़्यादा स्टेट्स, किसी को नहीं पता कितनी थी, इसलिए मैं भी नंबर वो नहीं बता रहा आपको, टेक्स्ट बुक में अलग-अलग जगह अलग-अलग मिलेंगे। 300 से ज़्यादा को नेपोलियन ने 39 कर दिया। अब 1815 की सेटलमेंट इस 39 को वापस 300 नहीं कर पाई क्योंकि इन्हें पता ही नहीं था कौन किसमें डिवाइडेड है, कैसे करें डिवाइड, ठीक है। तो कंजर्वेटिव रेजाइम सेटअप की गई 1815 में और ये सब ऑटोक्रेटिक थी, मतलब ये अपने हिसाब से रूल करते थे, कोई डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट नहीं, कोई रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट नहीं, और सेंसरशिप पूरी लगाई गई, न्यूज़पेपर को चेक एंड बैलेंस रखा गया। मैटरनिच ने बोला कि इनको जब तक चेक रखोगे तब तक बढ़िया रहेगा, अगर, अ, न्यूज़पेपर रेवोल्यूशनरी लोगों को आगे बढ़ाया तो वापस नेपोलियन का टाइम आ जाएगा। तो ये सब हम चीज़ें देखेंगे। Uh, one of the major issues taken up by the liberal nationalist who criticized the new conservative order was freedom of the press. तो ये जो रेवोल्यूशनरीज थे ये बोलते थे और लिबरल नेशनलिस्ट थे बोलते थे फ्रीडम ऑफ प्रेस तो बहुत ज़रूरी है, इसके बिना चीज़ें नहीं चल सकती। और फ्रीडम ऑफ प्रेस बहुत ज़रूरी है, अगर आप प्रेस को कंट्रोल नहीं करोगे तो आइडियाज़ स्प्रेड होंगे, इससे रेवोल्यूशन फैलेगा, इससे फ्रांस क्रांति के जो शब्द थे लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, वो फैलती रहेगी। अब थोड़ा सा रेवोल्यूशनरीज के बारे में पढ़ते हैं और ये लास्ट टॉपिक है ड्यूरिंग द इस, इस चैप्टर का, ठीक है, इस चैप्टर का मतलब इस वीडियो का। During the years following 1815, the fear of repression drove many liberal nationalists underground. तो काफ़ी जो लिबरल नेशनलिस्ट थे वो अंडरग्राउंड चले गए, जो अंडरग्राउंड नहीं गए, जो ऊपर बोलते गए उन्हें, उन्हें या तो कहीं किसी और कंट्री डिपोर्ट कर दिया गया, जेल भेज दिया गया, फांसी चढ़ा दी गई। तो काफ़ी आपको दिखेंगे कि अंडरग्राउंड सोसाइटीज़ इस टाइम में चलेंगी, secret societies, underground societies. Most of these revolutionaries also saw the creation of nation states as a necessary part of this struggle for freedom. ये बोलते थे नेशन स्टेट तो भैया बनाना है। नेशन स्टेट अगर अभी भी समझ में नहीं आया आपको नेशन स्टेट बनाने का मतलब क्या है, बोलते थे अपने अपने कंट्री बनाने पड़ेंगे, जैसे इटली, जैसे जर्मनी, ठीक है, अपने अपने कंट्री बनाने पड़ेंगे, ग्रीस, अपने अपने कंट्री बनाएँगे तो उसमें ही हमारा बेनिफिट है, हमारे, हमारे को वोटिंग राइट्स होंगे, हमारे को इकोनॉमिक राइट्स होंगे, हमको सोशल राइट्स होंगे, इक्वालिटी होगी, फिर, अ, लिबर्टी होगी और इक्वालिटी, लिबर्टी, फ्रेटर्निटी, ये सब चीज़ें होंगी। एक इंडिविजुअल का नाम जो इसमें बहुत ज़्यादा आता है, बहुत such individual was the Italian revolutionary, जिनका नाम मसीनी है, ठीक है। पहला जो नाम है वो मैं भी नहीं पढ़ पा रहा, जो किसी जो भी है मजीनी, लेकिन याद रखना दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है वर्ल्ड history के, one of the most popular. India में भी इनका काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट आपको दिखेगा। ला-, लाला लाजपत राय है ना, उन पे काफ़ी इम्पैक्ट था। Born in Genoa in 1807, he became a member of the secret society of the Carbonari. इसको भी आप याद रखोगे, कार्बोनरी सीक्रेट सोसाइटी थी ये। As a young man of 24, he was sent into exile in 1831 for attempting a revolution in Ligua, Liguria. तो ये रेवोल्यूशन करना चाह रहे थे, इनको एक्साइल में मतलब बोला कि भैया यहाँ से भाग जाओ, है ना, एक्साइल में साइड कर दिया गया। He subsequently founded two more underground societies. First is Young Italy in Marseille and the Young Europe in Bern. इसको आप याद रखोगे यंग इटली को, यंग यूरोप भले ही याद ना हो, वैसे यंग याद है तो दूसरा भी याद ही रहेगा। Whose members were like-minded young men from Poland, France, Italy and the German states. तो इन्होंने सीक्रेट सोसाइटी बनाई अंडरग्राउंड, ये बड़ी-बड़ी रेवोल्यूशन की बातें करते थे, फिलोसोफर्स की बातें करते थे और प्लान बनाते थे कि हम इसको ऐसे चीज़ें करेंगे। इनका कंट्रीब्यूशन सबसे ज़्यादा यही है कि इन्होंने आइडिया दिया नेशनलिज्म का, सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन ये है। ये चीज़ देना बहुत बड़ी बात होती है दोस्तों। जैसे India के 1857 के टाइम में क्या क्या उन्होंने, उसके 90 साल बाद भारत आज़ाद हुआ, लेकिन उन्होंने आइडिया दिया नेशनलिज्म का। उसके बाद जो आइडिया आया नेशनलिज्म का, नेशनलिस्ट का, वो काफ़ी बड़ा पार्ट है। गांधी ने भी क्या करा, कुछ नहीं करा, लेकिन भारत का विजन सेट करा, राइट। अल्टीमेटली गांधी ने थोड़ी ना आज़ाद कराया भारत को, लेकिन विजन दिया, तो वो बहुत बड़ी बात होती है। So Italy could not continue to be a patchwork of small states and kingdoms. It had to be forged into a single unified republic within a wider alliance of nations. तो उन्होंने बोला गॉड खुद चाहता है कि नेशंस बने और इटली ये स्मॉल किंगडम्स और स्टेट्स बन के नहीं रह सकता। इटली और हमें यूनिफाइड रिपब्लिक बनेगा ये। रिपब्लिक मतलब लोगों को अधिकार होगा, है ना, और उसका जो हेड ऑफ स्टेट होगा वो इलेक्टेड होगा। Metternich described him as the most dangerous enemy of our social order. तो मजीनी के बारे में मेटरनिच ये कहते थे। ये देखिए यहाँ पे यंग यूरोप बना रहे हैं बर्न में, कौन? मजीनी। तो मजीनी काफ़ी अच्छा आइडिया देंगे और मजीनी का सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन इटली यूनिफिकेशन में है, लेकिन उनके जर्मन और स्टेट्स की यूनिफिकेशन में भी काफ़ी बड़ा रोल है, जिसमें फ्रांस आता है, जिसमें पोलैंड आता है, जिसमें जर्मनी भी आता है। तो दैट्स ऑल। Next Video में हम आगे बढ़ेंगे, आगे क्या सिचुएशन है। आई होप आपको लेक्चर अच्छा मज़ा आ रहा होगा। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो।